अचूक संघर्ष न्यूज़।
नमस्कार, मैं मनीष कुमार, आप देख रहे हैं अचूक संघर्ष। इस वक्त हमारे साथ मिश्रा जी हैं और मैं प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में हूं। प्रधानमंत्री ने बेटियों को उपहार दिया है, गैस की कीमत को घटा दिया है। तो हमारे साथ मिश्रा जी हैं। मिश्रा जी, हमारे चैनल में आपका स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
मिश्रा जी, बताइए कि अभी बहन बेटियों के सुरक्षा को देखते हुए और इनके हित के लिए और महंगाई कम करने के लिए गैस में दो सौ रुपये का रेट गिरा दिया है गवर्नमेंट ने, इस पर आपकी क्या राय है?
आपने कहा कि सुरक्षा को देखते हुए, सम्मान को देखते हुए, मोदी जी बहन बेटियों का कब सम्मान करने लगे? सम्मान तो इस रक्षाबंधन पर बृजभूषण सिंह को जो है जेल भेज करके देना चाहिए था। महिला देश की पहलवान बेटियां वहां अपने सम्मान और स्वाभिमान की लड़ाई लड़ रही थीं, घसीट के पीटा गया और बृजभूषण सिंह वो सही खुले गुंडों की तरह चल रहा है क्योंकि बीजेपी का सांसद है। मणिपुर के बेटियों को सम्मान देना चाहिए था, वहाँ के जो है बलात्कारियों को जेल और इनकाउंटर कराना चाहिए था। चिन्मयानंद और सेंगर जैसा जो भाजपा का नेता है जो है उसको जेल भेजना चाहिए था। ये कौन सा सम्मान की बात? और रही बात दो सौ कम होने की, तो ऊँट के मुंह में जीरा जैसा काम इन लोगों ने किया। चूँकि गुजराती हैं, ये पैसे के बल पर भावनाओं को खरीदना जानते हैं। चुनाव सर पर है, मार पड़ी शमशेरन की तो महाराज मैं नहीं हूँ। जब जनता में महंगाई को लेकर आक्रोश बढ़ा तो दो सौ रुपया कम किया। ये भी ऊँट के मुंह में जीरा जैसा है।
और आपको नहीं लगता कि बारह सौ से एक हज़ार कर दिया, गरीबों को चार सौ रुपये का फायदा हो गया?
मरते को भैया मेरे, मरते को तिनका सहारा, दो सौ कम तो किया, तिनका का सहारा है। हम आप भावनाओं को समझने की कोशिश करिए। हम Narendra Modi जी के धुर विरोधी नहीं हैं। रक्षाबंधन का दिन है, भगवान न करे उनका जैसा, उनके जैसा भाई मिले दोबारा इस देश को, लेकिन फिर भी जिंदा हैं तो भाई हैं। उनके दीर्घायु होने का हम बाबा विश्वनाथ से प्रार्थना करते हैं। लेकिन डूबते हुए को तिनका का सहारा, दो सौ रुपया का सहारा मिला, चार सौ रुपया आप ऐसा पत्रकार चिल्ला रहे हैं जैसे लग रहा बड़ा खजाना मिल गया, काला धन नहीं मिला, नोटबंदी का फायदा नहीं मिला, जीएसटी का फायदा नहीं मिला, कोरोना में मर गए, कुत्ता लाश नोच लिया, तब तो नहीं आप अचंभित होकर के चिल्लाए। किसान पीटे गए, अजीत वो अजय मिश्रा टेनिया का लड़कवा चढ़ा दिया थार किसानों पर, मार डाला, मुंह से खून फेंक दिया, तब कोई पत्रकार नहीं बोलता। हाँ, मैं इस बात के लिए बड़ा गर्व के साथ कहता हूँ कि अचूक संघर्ष एक ऐसा चैनल और पत्रकारिता का क्षेत्र का एक ऐसा स्तंभ है जहाँ हम जैसे भाव लोगों की भावनाओं को दर्शाता है और लड़ता है सरकार से। मैं सैल्यूट करता हूँ अचूक संघर्ष को। लेकिन Narendra Modi को बहन बेटियों के लिए बृजभूषण को जेल भेजना और Narendra Modi की बात का विश्वास नहीं करना चाहिए। वो व्यापारी आदमी है, यहाँ नहीं कहा है, जापान में जाके कहा कि हम गुजराती हैं, हमारे नस नस में व्यापार है। और जब व्यापारी देश का राजा हो जाएगा तो आपको कंगाल कर देगा, आपको मार डालेगा। एक ठो कहावत है हमारे के यहाँ, चोर के दाढ़ी में तिनका, स्टेशन पर भीड़ भड़क्का में जो पॉकेट मार रहता, रहता है वही अनाउंस करता है, पॉकेट मारो से सावधान, वही अनाउंस करेगा, वही आपका हितैषी बनेगा, वही आपका पॉकेट मार ले जाएगा। चिल्लाते रह जाएंगे। ये पॉकेट मार सरकार के लोग हैं, ये सब जेब कतरा हैं, खा गए अतड़ियों से खून चूसा भाई साहब। तीन सौ रुपया का सरसों का तेल दिया, पैंसठ रुपया का पेट्रोल, सौ रुपया कोरोना काल में चूसा इन लोगों ने।
लोग आप कह रहे हैं कि कोरोना तीन सौ रुपया का पेट्रोल दिया, कोरोना काल में खून चूसा, लेकिन इसी सरकार में लोग क्या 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 कह रहे हैं मालूम है कि आजकल कुछ लोग कह रहे हैं कि बहुत ऐसे सारे लोग मीडिया में बयान दे रहे हैं कि शेर पालने के लिए तो खर्च उठाना ही पड़ेगा, महंगाई से झेलना ही पड़ेगा।
कुछ रंगवा सियार है कि शेर है यार, कौन कह रहा है? वो आरएसएस और बजरंग दल वाले को जो है कि चाटो कुकुर आप पकड़ लिए होंगे। वो सब का कोई अमीर जमीर नहीं है, पैसा मिलता है उन सबों को बेहया बनने का।
आज देश में डंका हो रहा है, पीट रहा है भारत का Narendra Modi का, और पाकिस्तान और चाइना वाले डर गए हैं।
अरे कितना बर्बाद करोगे पत्रकार हम लोगों को, कौन सी दुश्मनी निकाल रहे हो हम जनता से तुम लोग, ये Narendra Modi का गुणगान करके। और कह रहे थे कि चाइना, चाइना डर रहा है। गलवान से लेके पैंगोंग तक ज़मीनें छीन ली गई और सेना को हमारे मारा गया। एक शब्द नहीं बोला इस Narendra Modi के क्रूरता ने। और ये कह रहा था कि आंख लाल दिखाएंगे, डर के मारे झूला झूला रहा था शी जिनपिंग को। ये यार है, ये मोहब्बत थी, दुश्मनों से मोहब्बत, दुश्मनों से मोहब्बत।
तो मोहब्बत थी ना। अच्छा,
कौन था प्रधानमंत्री हमारे देश का ऐसा इसके पहले जो चाइना को झूला झूला रहा था, पाकिस्तान जाके बिरयानी खाया, कौन कौन सा, कौन बुला, बिना बुलाए जाके दुश्मन देश के जो है माता को जो है अपना साल दे रहा है, माथा टेक रहा है बिना बुलाए।
बिना बुलाए।
यार इसका कोई वजूद है? ये ड्रामा एसोसिएशन का प्रेसिडेंट है Narendra Modi. ड्रामा करेगा, क्रीम पाउडर लगाएगा, बाल वाल कटवाएगा, पिक्चर देख करके तो प्राइम मिनिस्टर बन गया। वही कहानी है। अब शक्ति कपूर को झेलो, गब्बर सिंह को झेलो, जयगुरु लापता, अकेला शोले का ही है।
नायक मिश्रा जी, आप लगातार सरकार के नीतियों का विरोध करते हैं, गलत नीतियों का, तो ये बताइए कि जिस तरह से स्ट्रीम मीडिया में ट्रेंड चलाया जा रहा है कि प्रधानमंत्री हमारे ये कर रहे हैं, प्रधान चंद्रयान थ्री उतार दिए चंद्रमा पे, बताइए देश के लिए तारीफ नहीं है?
मोदी जी बनाए थे चंद्रयान,
लेकिन उतारे तो सहयोग तो उनका था, लोग बता रहे हैं, स्ट्रीम मीडिया में तो चलाया जा रहा है,
वही हनुमान जी, हाँ लग रहा है कि वही उसमें हाथे पे लेके हनुमान जी की तरह ले जाके चांद पे उतार दिए। ऐसे क्यों नहीं कह रहे हैं? ऐसे कहिए। और हनुमान जी की सारी मंदिरें बंद कर दो, हनुमान मोदी जी का पूजा, हाँ नहीं, जब इतना बड़ा तुम कह दे रहे हो यार, देश के वैज्ञानिकों को तो उसका हिस्सा दे दो भाई।
उन्हीं को हनुमान जी बना दिया जाए।
देश के वैज्ञानिक तो ई, ई कितना पढ़े हैं, ई कितना पढ़ा है हमारा देश का प्रधानमंत्री, हमको खाली इतना कितना कितना
वैज्ञानिक सेकेंड में बोले, दिखाए नहीं आपको सर्टिफिकेट, आपको बताया नहीं उनके प्रवक्ता कि ग्रेजुएशन कर चुके हैं।
तो कौने चीज़ से, कौन चीज़ से?
आप बताइए ना पहले, आप लोगों को बताइए ना।
हम तो एंटायर पॉलिटिकल, हम पढ़े लिखे लोग हैं, एंटायर पॉलिटिकल हम कभी सुने ही नहीं।
एंटायर पॉलिटिक्स में।
विश्व का एकलौता सब्जेक्ट आरटीआई लगा है, विश्वविद्यालय जवाब नहीं दे रहा, हमने लगाया है, आज तक पर चल रहा था। मैं ही आरटीआई कार्य करता हूँ कि ये कब विभाग बना, इसका विभागाध्यक्ष कौन था, ये मोदी जी कब यहाँ पढ़े, क्या हुआ, विश्वविद्यालय फंसा हुआ है, हम लाइसेंस निरस्त करा देंगे। इतना चरण चाटन करके देश के देश के जनता के साथ गद्दारी करोगे और तुम लोग छूट जाओगे, गुरु मारे जाओगे जूता जूता।
लेकिन हो रहा है, लेकिन जिस तरह से स्ट्रीम मीडिया में आज चलाया जा रहा है, ट्रेंड चलाया जा रहा है कि वाकई में मोदी सरकार एकदम बेहतर है, तो लोगों का भी यकीन कैसे दिला पाएंगे?
कौन है स्ट्रीम मीडिया में सुधीर चौधरी,
आप ही नाम बताइए ना।
अमीश देवगन, उस पर विश्वास करोगे? रुबिका लियाकत, अंजना ओम कश्यप, अर्णब गोस्वामी, ये सब पत्रकार तुम्हारे देश का भविष्य तय करेंगे।
कश्यप, यही ना आज तक किया है,
अरे गुरु मर जाओगे बिना खाए। कुत्ता तो लाश नोचा ना कोरोना में, जलाने को नहीं मिले, हिंदू होकर के मुसलमान बन गए, दफना दिए गए, चिता जलाना था दफना दिया गया, कफन भी नोचवाया योगी ने, कफन भी नोचवा लिया, कब्र से कफन नोचवा लिया प्रयागराज में इस क्रूर योगी सरकार ने।
शमशानों में जगह नहीं मिली।
गुरु नंगा करके मारेगा नंगा। वक्त है बदल लो, चौबीस में तस्वीर और इंतजार कर रही है भारत का भविष्य, रो रही है भारत की आत्मा अपने जनता के तरफ। क्यों गद्दारी, हम क्यों चुने, क्यों चुने उसको, क्या किया है? एक वफादारी का काम बताओ, क्या किया है? हिंदुत्व का रक्षा कर रहे हैं। जैसा का लड़का क्यों नहीं हनुमान चालीसा पढ़ता किसी मस्जिद के बाहर?
यही तो सवाल बना हुआ है कि आखिरकार उनके बच्चे क्यों नहीं आते धर्म बचाने? सिर्फ गरीब के क्या मिडिल क्लास वाले ही बच्चे जाएंगे धर्म बचाने? लोग समझ नहीं पा रहे हैं।
मिडिल क्लास नहीं, मिडिल क्लास नहीं, ओबीसी और ये दलित के बेचे, दलित के बेटे आज हिंदुत्व लगे बचाने, संविधान बचाना था, इनको ज़्यादा धर्म का चस्का लगाया गया।
S T S C
जितने जनरल कास्ट के लीडर हैं वो सब के सब अपने बच्चों को पढ़ा रहे हैं और ओबीसी और दलित के बच्चों को हाथ में झंडा लगा करके गर्दन कटवा रहे हैं हिंदुत्व के नाम पर और धर्म के नाम पर। ओबीसी के बच्चों से मैं कहना चाहता हूँ, दलित के बच्चों से कहना चाहता हूँ, जाति जनगणना पर क्यों नहीं तुमने सवाल उठाया? ये तो न्यायिक था ना, सारा प्राइवेट करके संस्थान को, और किसका हिस्सा मारा, आरक्षण किसका खत्म हुआ? ओबीसी और दलित के बच्चे। ये जो ठेकेदार बन के गए हैं भारतीय जनता पार्टी में, विधायक एमपी बन करके ओबीसी और एससी के, इनको, इनके समाज के लोगों को जूता जूता मार करके ये पूछना चाहिए कि बताओ रिजर्वेशन पर तुम्हारा स्टैंड क्या था, कितने दिन बात किए मोदी से, कितने दिन अमित शाह से बात। पंकज सिंह का, राजनाथ सिंह का लड़का Pankaj Singh को हमने कहीं भी जो है बजरंग दल की तरह जो है हिंसा करते हुए नहीं देखा, वो बनेगा एमपी एमएलए।
Pankaj Singh,
और मोनू मानेसर जैसा पिछड़ा और बिट्टू बजरंगी जैसा पिछड़ा, ये जाएंगे जेल हिंदुत्व के नाम पर, हिंदुत्व के नाम पर।
हिंदुत्व के नाम।
तो गुरु, संकट हमारे ऊपर नहीं है, संकट ओबीसी और दलितों के ऊपर है। ये भाजपा वाले खा जाएंगे मनुवादी विचारधारा से, समझ लेंगे, जिंदगी बचा लेंगे, नहीं तो आएगा तो मोदी ही, तो मरेगा तो जनता ही।
लेकिन लेकिन दलित लेकिन दलित और ओबीसी एसटी एससी वाले को समझ समझ में नहीं आ रहा। आप कैसे हो इतना बड़े समुदाय का आप कैसे आप बताने का प्रयास करेंगे? एक आपके लिए चुनौती है कि नहीं?
हम क्या करें बताएंगे बहुत ज़्यादा।
अरे आप इतना सोशल एक्टिविस्ट हैं, लड़ाई लड़ते हैं आप।
हाँ हाँ, झौसा जाओ मर जाओ। हम एक डॉक्टर हैं, सोशल बेस के डॉक्टर। संविधान का इंजेक्शन लगाते हैं, देखते हैं कि थोड़ा तड़पड़ाहट हो रहा है तुमको और सुधर रहे हो तो ठीक है, नहीं तो वेंटिलेटर पे ला, मोदी का वेंटिलेटर लगा देते हैं, मर जाओगे बिना खाए। परिवार के लोग तुमको जो है स्वीकार नहीं करेंगे, माँ बेटी बहन जो है तुमको धिक्कार के मुंह पे थूक करके लात मार के घर से बाहर निकाल देगी। बाहर और समाज के लोगों के यहाँ तुमको कोई इज्जत नहीं मिलेगा। आओ करना मोदी मोदी नाम लोगे पाप के भागीदार।
मोदी है तो मुमकिन है, नारा लग रहा है।
मोदी है तो हाँ, तो मोदी है तो मरोगे, मोदी है तो मरोगे।
मिश्रा जी मेरा एक सवाल है, लास्ट सवाल है, ये बताइए कि अभी चौदह अगस्त के पेपर में एक पेपर था, उसमें छपा था कि सेना ने सर्जिकल स्ट्राइक किया, जबकि सेना ने इसका खुद खंडन कर दिया। जब इस तरह से प्रिंट मीडिया अगर लोगों को गुमराह करेंगे, इस तरह से बेबुनियाद बातों को छापेंगे, तो आपको नहीं लगता कि कुछ विशेष लोग गुमराह हो जाएंगे?
पेपर का नाम है दैनिक जागरण, ऐसे बोलिए, दैनिक जागरण छापा, दैनिक जागरण छापा है।
नहीं, तो हम आपसे जानना चाहते थे।
और रही बात कि सत्यपाल मलिक उस समय कश्मीर के जो है राज्यपाल थे, और जब सत्यपाल मलिक कह रहे हैं कि जांच करा दो पुलवामा का, तो क्यों नहीं भाग, क्यों भाग रहे हैं मोदी?
नहीं, उस समय तो विरोध नहीं किए थे सत्यपाल मलिक। सत्यपाल मलिक ने अब जाके विरोध किए ना, उस समय बोला बोला गया, वो बोल रहे थे खुद ही कि हमको रोका गया था।
अरे उनको रोका गया था, हम ही को रोक दोगे, हम ही नहीं कुछ कर पाएंगे। आज Narendra Modi बनारस आते हैं तो हम लोगों को महंगाई के खिलाफ जो है क्या पुलिस छोड़ती है, घर पे डिटेन करती है? एक बार छोड़ के तो देख लो। और हम कह रहे हैं वो राज्यपाल टाइप के आदमी थे, बाद में ही कह रहे हैं जांच करा दो, तुम निष्पक्ष हो। जब सांच को आँच क्या क्या आँच है? बफोर्स मामला जो है सन चौरासी का लिया के निन्यानवे में सरकार बना रहे हैं अटल बिहारी वाजपेयी, तो ये पुलवामा जो है उन्नीस का उठा करके जो है तेईस में जांच नहीं हो जाएगा? क्यों नहीं? और वो धीरेन्द्रा कहाँ गया? वो धीरेन्द्रा वो कौन था? धीरेन्द्र सिंह?
धीरेन्द्र शास्त्री।
नहीं नहीं, धीरेन्द्र सिंह था वो जो है सीओ था वहाँ बटालियन का, वो गायब है, जवाब नहीं दे रहा है। चोट्टागिरी किया, देश के सेना के छातियों पर गोली मरवाया Narendra Modi ने।
देश की सेना के साथ गद्दारी किया, देश के सेना में फूट डाला, देश के लोगों के साथ गद्दारी किया, संपत्ति बेचा, देश के झंडे के साथ गद्दारी किया, देश का झंडा तिरंगा को नीचे सर झुकाया, और अभी आप यार मोदी मोदी कर रहे हैं।
चंद्रयान थ्री जब चंद्रमा पर उतरा था तो हमारे वैज्ञानिकों को मैं शुभकामना देना दे रहा हूँ, आज अभी भी दे दूंगा, क्योंकि उनकी काबिली तारीफ है। और लेकिन वो कुछ सेकंड बोल के जाते हैं और हमारे प्रधानमंत्री मिनटों तक बोल देते हैं इस मामले को लेकर।
तो बातूनी बतक्कड़ तो है ये है। उसको वो आदमी पैंतीस साल भीख मांगा, फिर वो मगरमच्छ पकड़ा, फिर वो चाय बेचा, फिर वो पढ़ने लगा, फिर वो आया जो है राजनीति करने लगा, फिर वो संघ में भी काम करना। इतना लंबा उम्र जोड़ देंगे ना सारा उम्र तो 140 साल हो जाएगा।
सौ साल सौ साल पार
अब वहीं जो है बहत्तर साल के हैं, अब वहीं कह रहे हैं हम और आएंगे। तो इस ये गुजराती है और गुजराती सिंडिकेट को सिर्फ पैसा पहुंचाया जा रहा है। इस पर बात विश्वास मत करिए, विश्वास करेंगे मारे जाएंगे, मर जाएंगे, आत्महत्या कर लेंगे।
धोखा खाएंगे।
ज़िंदगी बचाना चाहते हो तो Narendra Modi से नफरत करो। इस देश को तरक्की करना चाहते हो तो Narendra Modi और भाजपाइयों से नफरत करो। इस देश के बहन बेटियों का सम्मान बचाना चाहते हो तो भाजपाइयों से नफरत करो।
क्यों मतलब मत
इस देश के किसानों को बचाना चाहते हो तो भाजपाइयों से नफरत करो। इस देश के नौजवानों को बचाना चाहते हो तो इस देश के भाजपाइयों से नफरत। ये गद्दार हैं, ये ये सब आईएसआई के एजेंट हैं भाजपाई।
ये भाजपा
पाकिस्तान का नाम लेकर के भारत को बर्बाद करने का काम कर रहे हैं। पाकिस्तान उतना बर्बाद नहीं कर पाया इस देश को जितना Narendra Modi ने सन 2014 से लेकर 23 के बीच में बर्बाद कर।
अभी अभी महंगाई की आप बात कर रहे हैं, Narendra Modi ने खुद कहा है कि महंगाई है ही नहीं।
हम Narendra Modi कहेंगे क्योंकि अडानी अंबानी के उनका पैसा मिल रहा है अडानी अंबानी का। जाइए गांव गिरौआ में कहिए कि महंगाई नहीं है, देखिए आपके शकल सूरत को इतना बढ़िया सजाएगी जनता ना, फिर दोबारा इंटरव्यू भी नहीं लेंगे पत्रकार, बुरा मत मानिएगा।
अच्छा नहीं नहीं नहीं, हम बुरा नहीं मानते, आप कहिए।
खून मत जरा, खून मत जराइए, खून मत जराइए। आग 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 एकदम लगा हुआ है अंदर अंदर, जरा सा छेड़ेंगे भक्क से आग पकड़ लेगा।
नहीं, हम नहीं जराएंगे तो कैसे काम चलेगा? चिंगारी चिंगारी
और मैं भविष्य बता दे रहा हूँ, इस बात को नोट कर लीजिएगा। अक्टूबर से लेकर के जनवरी के बीच में पूरे देश के अंदर दंगा कराने जा रही है भाजपा। मार डालेगी गरीब गुरबों को धर्म के नाम पर। 108 जगह चिन्हित किया गया है। श्री राम मंदिर जी का शोभा यात्रा निकाल करके भाजपा दंगा कराएगी, लोगों का खून बहाएगी।
नहीं,
उस वक्त आइएगा, हमसे पूछिएगा, ये इंटरव्यू याद कर लीजिएगा। दंगे के बल पर दोबारा सरकार बनाने जा रही है, इसलिए ये छोटा मोटा राहत दे करके ये सरकार बना।
सरकार
ये गद्दार और कातिल लोग हैं, इनसे सजग रहो और जूते मार करके इनको अपने गली और अपने जो है चट्टी चौराहों से भगाना शुरू करो, नहीं तो देश बर्बाद हो जाएगा, गुलाम हो जाएगा।
अभी देखिए, जैसा मिश्रा जी ने कहा कि अगर देश बचाना है तो मोदी को हटाना है। अगर आपको अच्छा लगा तो ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। मिलते हैं अगले खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।